Islamic faith के अंडर कुछ-कुछ procedure होता है, कुछ-कुछ religious practices होता है उसको तोड़ा सा social distancing और यह जो coronavirus और COVID-19 outbreak को मद्य नजर रखते हुए उसको कैसे follow करें, उसके उपर तोड़ा discussion करेंगे उसके उपर discussion करेंगे और आप लोग से request करना चाहता हूँ यह वाला चीज आपका community में, जहां पे भी आप लोग community leaders हैं आप लोग community leaders के हाथ में ही है, यह social distancing maintain करने का general public के बीच में इसको कैसा ज्यादा publicity देना है और कैसे उनको इसको enforce कराना है क्योंकि हर जगा पे district administration जाके social distancing करो, social distancing maintain करो करके it should come from the community, community खुदी इसको follow करना चाहिए इसलिए आप लोग को बुलाया है and we have called all our elected representatives और हमारा MLA, MP वगरा को बुलाया है और हमारा political parties को भी बुलाया है and बाकी जो committees का members, secretaries and all that आउन लोग को भी बुलाया है so मैं यह सुनना चाहता हूँ that आप लोग को कहने का क्या है हमारा main aim इसका, जो main aim है social distancing social distancing चाहिए और हमें कोई communal problem नहीं होना चाहिए इसलिए हम लोग सब को बुलाया है and I would welcome everybody to this meeting and our OSIS लोग भी है जो ground में जो OSIS है और कुछ-कुछ circle officers भी है जो ground level पे इसको enforce करेंगे enforce मतलब ऐसा नहीं मतलब पॉलिस जाके हर जगा पे enforce नहीं कर सकता यह आप लोग को खुदी enforce करना चाहिए because यह आप लोग को पता है यह coronavirus चीज़ मतलब बहुत पहलने वाला बहुत कंटेजियस चीज़ है इसके लिए आप लोग को बुला है जो important चीज जो है वही आप लोग को ब्रीफ करना चाहता हूं जो main the main theme जो है इसका it is social distancing अभी तक विमारी का vaccine नहीं निकला है so तब तक social distancing is the main thing और आप तोड़ा responsibly बोलना चाहिए ऐसा वाला बात नहीं because देखे ओ हाथ मिलाके कंदा मिलाके नमाज पड़ चकता है normal times but this is not a normal time ठीके this is a very serious matter क्या बोलता है यह 1400 साल से मक्का बंदुआ क्या कभी बंदुआ नहीं ना अभी बंदुआ ना so you please उसके एसाब से चलना पड़ेगा ठीके religious मलब अभी all religious scholars मलब बाकी लोग भी इसके यह दिया है पुरा All India में जो जो Islamic organizations है वो लोग भी यह मान गया वो लोग भी बोल रहा है social distancing maintain करो यह करो and all of them all of them मलब all Muslim organizations have agreed to the fact that social distancing maintain करने सही होगा so मैं आप लोग सा यह request करता हूँ जो government का guide लेने तीन व्यक्ति से ज्यादा नमाज पढ़ने में नहीं जाना है और बाकी जो religious rituals है जो sharing and इफ्तार 18 भी नमाज यह सब तो नमाज को आप गर में करिए गर में family members के साथ करिए और जिल्ला प्रसासन की तरफ से आम जो भी चाहिए मतलब जो भी जिसका fruit का कमी नहीं होना है milk का कमी नहीं होना है और जो सामान मिलना चाहिए उसके लिए हम पुरा विवस्ता करके देंगे लेकिन आप लोग social distance का maintain करना चाहिए आप लोग सब अपना अपना कम्यूनिटी में अपना जो मस्जीद में जाके यह वाला चीज को बताएए क्योंकि कल से शुरू होने वाला है और रेक्वेस्ट और सर्कल ओफिसर उसका उनका सर्कल का लेवल पे यह लोग एक चोटा सा मीटिंग करें और उनको जनरली समझाए और इस इस अवरी इंपोर्टन मेटर अंड सोशल मीडिया में जो भी गलत गलत जो मेंसेज आ रहा है उसका अलड़ी हम एक्शन ले रहा है और आमें कोई कम्यूनल स्ट्राइप नहीं चाहिए और सबको बडियासा चलना चाहिए रमजान मा एक मेना मिलता है और रमजान का दिन भी बहुत कुछी मनाता है ठीक है? So I would request you all to maintain social distance and celebrate Namaj